तो इस वीडियो में हम बात करेंगे AWS यानी कि Amazon Web Services क्या होती है और ये इतनी popular क्यों है। तो इससे पहले कि हम ये जानें AWS क्या होती है, हमें ये जानना चाहिए कि AWS के बिना क्या प्रोसीजर होता था और उसमें ऐसी क्या दिक्कतें आई जिसकी वजह से हम AWS prefer करने लगे। चलिए मान लीजिए आपने एक एप्लीकेशन बनाई, अब उस एप्लीकेशन को आप होस्ट करना चाहते हैं। तो किसी भी एप्लीकेशन को होस्ट करने के लिए सबसे बेसिक रिक्वायरमेंट जो होती है वो होती है एक सर्वर की। सपोज आपने अपनी एप्लीकेशन को एक सर्वर पर होस्ट भी कर दिया, तब उसके साथ आपको क्या-क्या प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ सकती है उनके बारे में बात करते हैं। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं ट्रैफिक की। सपोज एक दिन आपके सर्वर पर बहुत हैवी ट्रैफिक है, मतलब बहुत सारी रिक्वेस्ट आ रही है। फिर एक ऐसा पॉइंट आया कि अब आपका सर्वर कोई भी नई रिक्वेस्ट को फुलफिल ही नहीं कर पा रहा। इस केस में आपको क्या करना पड़ेगा, एक और सर्वर लगाना पड़ेगा और एक लोड बैलेंसर लगाना पड़ेगा जो कि सारी इनकमिंग रिक्वेस्ट को प्रॉपरली डेलीगेट कर पाए और सारी रिक्वेस्ट को सर्व कर पाए। ये तो हुआ दो सर्वर की बात। अब एक पॉइंट ऐसा आया जब आपके सर्वर पर रिक्वेस्ट है ही नहीं, बहुत लो ट्रैफिक है, अब आपको ज़रूरत नहीं है कि आप दो सर्वर को मेंटेन करें। अब आपने दो सर्वर लगा रखे हैं तो आपको दोनों सर्वर का मेंटेनेंस कॉस्ट भी देना है। इसके अलावा दूसरे इश्यूज़ की बात करें तो होता है सिक्योरिटी इश्यूज़। आपको सर्वर से रिलेटेड सारे सिक्योरिटी इश्यूज़ खुद ही मेंटेन करने हैं। अपार्ट फ्रॉम दिस कभी-कभी ऐसा भी होता है कि सर्वर हैवी ट्रैफिक की वजह से या हैवी लोड की वजह से डाउन हो जाते हैं। इस केस में आपको मैनुअली जाके खुद से सर्वर भी अप करना पड़ सकता है। ये तो हुई सिर्फ सर्वर की बात, लेकिन एक एप्लीकेशन के लिए सिर्फ सर्वर से तो काम नहीं चलेगा। इसके अलावा आपको चाहिए होगा डेटाबेस, नेटवर्क, स्टोरेज और फिर इन सब की सिक्योरिटी भी आपको खुद ही मेंटेन करनी पड़ेगी। So just imagine the cost. So ये सारी चीज़ें जो है, ये सारी प्रॉब्लम्स हमारी AWS के थ्रू सॉल्व हो सकती है। तो आइए जानते हैं कैसे। तो आसान भाषा में अगर कहें AWS क्या है, तो AWS एक क्लाउड सर्विस प्रोवाइडर है। अब क्लाउड सर्विस प्रोवाइडर क्या होता है ये जानने के लिए हम समझते हैं कि Cloud computing क्या होती है। तो Cloud computing का मतलब होता है ऐसी सर्विसेज जो हमें on demand IT resources deliver करती है ओवर द इंटरनेट। ये हमें pay as you go pricing provide करती है। पे, अब पे एज यू गो क्या होता है? पे एज यू गो का मतलब होता है कि आप जितना यूज़ कर रहे हैं आपको उतने के लिए ही पे करना है। तो अब बात करते हैं कि ये हमें किस तरीके की सर्विसेज प्रोवाइड करता है। तो ये हमें सर्वर्स प्रोवाइड करता है, storage, network, softwares and many more. Broadly अगर देखा जाए तो Cloud Computing सर्विसेज जो है वो तीन कैटेगरीज में डिवाइडेड है: infrastructure as a service, platform as a service and software as a service. तो अब बात करते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सर्विस की। ये सबसे बेसिक category है Cloud Computing सर्विसेज की। यहाँ हमें on demand servers, virtual machine, storage, network, operating system जैसी सर्विसेज मिलती है, वो भी pay as you go basis पर।
प्लेटफॉर्म एज ए सर्विसेज की बात करें तो ये वो सर्विसेज हैं जिनमें हमें ऑन डिमांड इन्वायरमेंट मिलता है जिस पर हम एप्लीकेशन को डेवलप, डिप्लॉय, टेस्ट और मैनेज कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस की बात की जाए तो जैसे ही कि इसके नाम से ही पता चलता है, ये हमें सॉफ्टवेयर प्रोवाइड करता है। और सिर्फ सॉफ्टवेयर ही नहीं, ये उन सॉफ्टवेयर से रिलेटेड सारे अपग्रेड्स प्लस सिक्योरिटी पैचेस भी प्रोवाइड करता है। तो ये जो सारी सर्विसेज की हम बात कर रहे हैं, जिन्हें हम क्लाउड सर्विसेज कह रहे हैं, ये सब हमें AWS प्रोवाइड करता है। इसीलिए AWS एक क्लाउड सर्विस प्रोवाइडर है। तो क्या Amazon Web Services एक अकेला क्लाउड सर्विस प्रोवाइडर है? जी नहीं, और भी है। बट अमेज़न इतना पॉपुलर इसलिए है क्योंकि इन्होंने इन सब चीज़ों पर बहुत पहले से काम करना स्टार्ट कर दिया था, इसलिए अपने कॉम्पिटिटर्स से रेस में ये बहुत आगे है। So basically AWS is a collection of services offered over the internet. It is a platform that offers flexible, reliable, scalable, easy to use and cost-effective cloud computing solution. तो अब बात करते हैं AWS के मेजर बेनिफिट्स की, जो कि है availability, scalability, pay as you go और सिक्योरिटी। अवेलेबिलिटी, तो अवेलेबिलिटी को समझने के लिए एक हम सिंपल रियल लाइफ एग्जांपल को कंसिडर करते हैं। सपोज आपके पास कुछ डेटा है और आपने उस डेटा को किसी स्टोरेज डिवाइस में स्टोर किया, लेट्स से किसी सीडी में, किसी पेन ड्राइव में या फिर किसी हार्ड डिस्क में। नाउ किसी रीज़न से आप उस हार्ड डिस्क को या पेन ड्राइव को कैरी करना भूल गए। नाउ अब आपको उस डेटा को एक्सेस करना हो तो आप कैसे करोगे? So there is a lack of availability. आप उस डेटा को एक्सेस नहीं कर सकते जब तक आपके पास वो हार्ड डिस्क या पेन ड्राइव ना हो। So what AWS does for you is वो आपको अवेलेबिलिटी प्रोवाइड करता है। मीन्स आप अपना डेटा कहीं से भी, किसी भी टाइम, किसी भी लोकेशन से यूज़ कर सकते हो। स्केलेबिलिटी, तो इस, इसको भी एक सिंपल सिनेरियो से समझते हैं। लेट सपोज कि आपने एक एप्लीकेशन बनाया, उसके साथ सौ जी बी तक का स्टोरेज प्रोवाइड किया। अब इनिशियली जब एप्लीकेशन नया नया था तो उसमें इतना डेटा नहीं था and you were only storing ten G B of data, मतलब आप सौ जी बी में से सिर्फ दस जी बी यूटिलाइज कर रहे थे। फिर एक ऐसा टाइम आया जब एप्लीकेशन का डेटा साइज में बढ़ गया और अब बढ़ के वो हो गया एक सौ दस जी बी। तो अब वो अब आपकी एप्लीकेशन में स्टोर नहीं हो सकता बिकॉज आपका सिस्टम जो है वो स्केलेबल नहीं है। आपके पास सौ जी बी तक का ही स्टोरेज है और डेटा जो है एक सौ दस जी बी का है। तो AWS हमको ऐसी फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करता है जिसमें हम इंफ्रास्ट्रक्चर को अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग स्केल अप और स्केल डाउन कर सकते हैं।
Pay as you go. Pay as you go जैसे कि हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, पे एज यू गो का मतलब होता है कि आप जितना रिसोर्स यूटिलाइज कर रहे हो आपको सिर्फ उतने के लिए ही पे करना है। तो अगर इसको मैं अपने पिछले एग्जाम्पल से रिलेट करूँ तो अगर मेरा रिक्वायरमेंट सिर्फ दस जी बी स्टोरेज का है तो मैं सिर्फ दस जी बी के लिए ही पे करना चाहूँगी, और जब मेरा रिक्वायरमेंट एक सौ दस जी बी के लिए है तब मैं उतना अमाउंट पे करूँगी। सो, यहाँ पे AWS मुझे ये फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करता है कि मैं कभी भी किसी भी टाइम पे अपना इंफ्रास्ट्रक्चर इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकती हूँ, मतलब अपना इंफ्रास्ट्रक्चर स्केल अप या स्केल डाउन कर सकती हूँ। और ये फ्लेक्सिबिलिटी की वजह से मुझे इनिशियली सारा अमाउंट एक साथ नहीं इन्वेस्ट करना पड़ेगा, which is a major benefit of AWS. Security. AWS आपके डेटा को सिक्योर रखता है। इसका मतलब ये है कि आपके डेटा को आपकी परमिशन के बिना कोई भी एक्सेस नहीं कर सकता। तो आज के लिए बस इतना ही। आने वाले वीडियोस में हम डिटेल में बात करेंगे AWS की सर्विसेज के बारे में। So stay tuned.